हाँ नमस्कार आज हम चर्चा कर रहे हैं पार्ट विदाई संभासण की जिसके लेखक हैं बाल मुकंद गुप्त इसके पहले एपिसोड में हमने इसकी एतिहासिक पृष्ट भूमी और भाषा प्रयोगों की बात की थी आज इस दूसरे एपिसोड में हम आगे यह जानेंगे कि भासा संबंधी विशिष्ट प्रयोग क्या हैं व्यंग का किस तरह इस्तमाल किया जाता है और पार्ट में बाल मुकंद गुप्त की भारती शासन से क्या अपेक्छाएं हैं तो आए हम सुरू करते हैं पार्ट विदा संभासन विदाई संभासन पाठ धारदार व्यंग का एक नमूना है असल में हिंदी गद की निर्मार काल की लिखी गई रचना है इसलिए भासा का जो प्रयोग है वह कुछ पुराने धंका जान पड़ेगा आपको लेकिन यह बंती हुई हिंदी का नमूना है इसमें जो ख संजीदगी और आम जनता के बीच में बूली जाने वाली भाषा का प्रयोग यह बहुत महत्मूर बात है कि जब हमें अपनी बात को जनता तक पहुंचानी हो उसके भीतर आजादी की चेतना भरनी हो तो उन्हीं के बीच के प्रचलित सब्दों उनके बीच में प्रचलित म हावरों लोकोगतियों और कहने के तरीकों का इस्तमाल ज्यादा प्रभावी और संप्रेशनी होता है और सिव संभू की ओर से लिखा गया यह पत्र चिठा एक सासिक गद्य का नमूना है जहां पर लेखक सीधे सीधे सामराज जबाद की जो बुराईयां है जो उसकी कमिया है उसका चेहरा जनता के सामने प्रस्तुत करता है अपने लोगों की भाषा में मुहावरेदार जो भाषा है उसका एक नमूना इस पार्थ में मिलता है आप भी ध्यान से सुनिए आपको स्वेम इस बात की बेचैनी उठानी पड़ी है और इस देश में जैसी असांति आप फैला चले हैं उसको मिटाने में आपके पद पर आने वालों को न जाने कब तक नीद और भूख हराम करना पड़ेगा इस बार आपने अपना बिस्तरा गर्म राख पर रखा और भारतवासियों को गर्म तवे पर पानी की बूदों की भाती नचाया है आप स्वेम भी खु गर्म तवे पर रखना और गर्म तवे पर पानी की बूदों की भाती नचाना इस प्रकार के जो प्रियोग हैं वो इस भाषा को एक अलग ही रवानगी और विशिष्टा प्रदान करते हैं वो सीधे सीधे लोक में प्रचलित जो व्यंग कहने की जो सैली है उसके साथ जू साथ सबसे अच्छे लेखक हैं व्यंग के संदर्व में बालमकुंद गुप्त की परंपरा कभीर से जुड़ती है जिस प्रकार कभीर अपनी रचनाओं में व्यंग का धारदार उपियो करते हैं उसे प्रकार बालमकुंद गुप्त अपने व्यंग लेखन से इतने मारक प अपनी पुस्तक कवीर में उसकी परिभासा बताई है व्यंग वह है जहां कहने वाला अधरोष्टों में हस रहा हो और सुनने वाला तिल्मिला उठा हो और फिर भी कहने वाले को जवाब देना अपने को और भी उपहासासपद बना लेने लेना हो जाता हो गुप्त जी के ले कितने उचे होकर आप कितने नीचे गिरे अलिफ लेला के अलहदीन ने चिराग रगड़कर और अबुल हसन ने बगदाद के खलीफा की गदी पर आँख खोल कर वह सान न देखी जो दिल्ली दरबार में आपने देखी आपकी और आपकी लेडी की कुर्सी सोने की थी और आ आपको सलाम पहले किया और बादसाह के भाई को पीछे तो वो एक तरह से यह बता रहे हैं कि आपने अपनी सानों सौकत में कोई कमी न छोड़ी जब पाठ के सुरू में हम यह चर्चा कर रहे थे कि शो और ड्यूटी के फर्क को वो मुद्दा बनाते हैं तो यह शो था कि दिल्ली दर्बार में करजन ने अपने आप का महिमा मंदन किया और जो राजा के जो भाई थे उन्हें भी अपने से नीचा ही एस्थान दिया उसे बगल में बिठाया था तो यही सब कारण थे कि करजन का पराभव हुआ कैसे हुआ लिखते हैं गुप जी कि कितने ही राज के खिलोने आपकी किरपा के जादू से बड़े-बड़े पदाधिकारी बन गए आपके इस इसारे में इस देश की सिक्षा पायमाल हो गई स्वाधीनता उड़ गई बंग देश के सिर पर आरह रखा गया आह इतने बड़े माईलाड का यह दर्जा हुआ कि फोजी अपसर उनके इक्षित पद पर नियत न हो सका और उनको उसी गुसे के मारे इस्तीफा दाखिल करना पड़ा वह भी मंजूर हो गया उनका रखाया एक आदमी नौकर न रखा उल्टा उनहीं को निकल जाने का हुक मिला तो माईल अर्ड का पतन हो गया वाइसराय जैसे सर्वच पद पर जो व्यक्ति कारे कर रहा था जिसने अपनी शानों सौकत के लिए दिल्ली दरबार सजाया जिसने अपनी सान में में बढ़ुतरी के ल नाथो जिल्लत हो करके भारत से जाना पड़ा पार्ठ में गुप्त जी करजन के किये गए कामों पर सवाल उठाते हैं उसके सासन के तरीके और उसकी नीतियों पर सवाल उठाते हैं लिखते हैं क्या आंक बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ न सुनने का नाम प Elvis है किया प्रजा की बात पर कभी कानना देना और उसको दबा कर अपनी मरजी के विरुद्ड जिद्डे से सब काम किये चले जाना ही साषण कह लाता है एक काम तो ऐसा बतलाeto please जिसमें आपने जिद्ड होड़कर पर प्रजा की बात सुन लेते हैं पर आप एक मौका तो बतलाईए जिसमें किसी अन्रोध या प्रार्थना सुनने के लिए प्रजा के लोगों को आपने अपने निकट फटकने दिया हो और उनकी बात सुनी हो तो सासन कैसा हो इसके बारे में गुप्त जी एक धाचा रखते हैं एक अपनी सोच रखते हैं जो इस पाठ के भीतर शामिल है कि उनकी मांग है कि सासन का उद्दे से समाज की बेहतर बेवस्था का निर्माण ही होना चाहिए और यह किसी व्यक्ति के लाब के लिए नहीं होना चाहिए अच्छे समाज के लिए नियमों को बनाना और उसे लागू करना सासन का कार्य है इसी तरीके से जनहित के अनुरूप बेवस्था का प्रबंध करना और हर नीती में जलकल्यान का भाव होना जरूरी है जनता का दुख दर्द समझने के लिए भी सही तरीके का होना एक बेवस्था का होना जरूरी मानते हैं और इन्हीं बातों पर वो करजन की आलोचना करते हैं कहते हैं माई लोड जिस प्रजा में ऐसे राजकुमार का गीत गाये जाता है उसके देश से आप भी चलते समय कुछ सम्भासन करेंगे क्या आप कह सकेंगे अभागे भारत मैंने तुस्से सब प्रकार का लाव उठाया और तेरी बदौलत हुआ सान देखी जो इस जीवन में असंभव है तुने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा पर मैंने तेरे बिगाड़ने में कुछ कमी न की संसार के सबसे पुराने देश जब तक मेरे हाथ में सकती थी तेरे भलाई की इक्षा मेरे जी में न थी अब कुछ सकती नहीं है जो मैं तेरे लिए कर सकूँ पर आशिरवाद करता हूँ कि तु फिर उठे और अपने प्राचीन गौरो और यश को फिर से लाव करे मेरे बाद आने वाले तेरे गौरो को समझें आप कर सकते हैं और यह देश आपकी पिछली सब बाते भूल सकता है पर इतनी उदारता माई लॉर्ड में कहां तो इतनी उदारता माई लॉर्ड में कहां ये जो अन्तिम वाक के इस चिठे का है वह करजन पर सीधी चोट करता है कहते हैं कि जाते समय भी अगर तुम भारतियों की परसंसा कर दो उनके अपने किये गए गलत कारियों को स्विकार कर लो भारत के अच्छे भविस्ति की कामना ही कर दो तो ये देश साय तुम्हारे किये गए सारे कारियों को बुरे कर्मों को भूल जाएगा लेकिन तुम्हारे भीतर उदारता नहीं है और तुम अंकार और नसल के भेज से भरे हुए हो तो इस प्रकार से वो करजन पर सीधी चोट करते हैं और अपनी बात को समाप्स करते हैं तो कहने का जो धंग है वो इतना असरदार है उसमें इतनी भंगिवा मौझूद है कि वो सीधे सीधे पाठक के हिर्दे में समा जाती है बात भासा का जो प्रियोग करते हैं इस में कि आगे भी इस देश के प्रधान सासक आया था उनको भी जाना पड़ा या आप किसको आये थे और क्या कर चले तो ये सुरुवाती हिंदी के नमुने हैं आज इनका रूप बदल गया है आप अपने पाठ में आये ऐसे वाक्यों की पहचान कर सकते हैं उन्हें ढूंड सकते हैं कि ऐसे कौन सेवाक्य हैं जो पहले अलग धंग से लिखे जाते हैं अर्थे और आज अलगढ़ से लिखे जाते हैं इसे तरह देखिए-गा कि पधारें सब्द का इस्तमाल एक खास संदर में किया गया है आमत्वальные पर इसका अर्थ होता है आना लेकिन इसमें आप पधारें यानि जाए करजन के कहें तो दियंग का अर्थ या दर्भी करता है इ जंगी लाट जो जंग यानि की युद्ध तो युद्ध का जो अपसर है जो सबसे बड़ा अधिकारी है कौन है जंगी लाट है इसे तब पायमाल होना ये श्रब्द साइद आज की भासा में कम पर चली थे नस्ट होना अर्थ है नस्ट होना गुप्त जी ने इसमें कुछ ए देरने घोटने सब्द का इस्नमाल किया है जो एक बड़ा विसिष्ट परियोग है आज के समय में उसका प्रियोग नहीं होता है तो उसके अलावा एक और पात्र है नादिर साह उसका जिक्र करते हैं कि किस प्रकार से वह लोगों को लूट लेता था और जब उसने दिल्ली के बावजूद आपने बंगाल के विभाजन को रद नहीं किया तो इस प्रकार से वो एक एतिहासिक संदर में करजन के किये गए कारियों को रखते हैं उसकी तुलना करते हैं आलोचना करते हैं तीखी आलोचना करते हैं उस पर प्रहार करते हैं और अपनी बात को रखते है कि साइद करजन का अहंकार उसके जो रंगभेद की जो सिष्टा की नीती है कि गोरे लोग जो है इस दुनिया में राज करने के लिए बने हैं साइद इसकी वज़ा से है और इसलिए करजन किसी की बात नहीं सुनते हैं तो इस पाठ में हमने यह देखा कि किस प्रकार बालमुकुंद गुप्त ने लाड करजन को लिखी गई चिठी के माध्यम से भारती जन मानस की वेदना को प्रस्तुत किया भारत के लोग करजन के जाते समय क्या सूच रहे थे उनके असली पीड़ा क्या थी करजन की पीड़ा को भी उससे वो जोड़ते हैं और बताते हैं कि जब कोई किसी की बात नहीं सुनता है उसके दिल पर क्या गुजरती है कम सकम जाते समय तो करजन यह बात जरूर समझ रहे होंगे तो इस पार्ट के बारे में जो बात हमने सबसे पहले कही थी उसी से अंत करना मैं चाहूंगा कि जो लिखना था वो लिखा गया अब खुलासा बात यह है कि एक बार शो और ड्यूटी का मुकाबला करिए और करजन अपनी ड्यूटी में फेल हो गए यह बात इस पार्ट से हमें समझ में आती है धन्यवाद जादार झाल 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 हुआ झाल झाल झाल